हलो गाइज वेलकम बैक तो मैं चैनल मैंने मिस कोमर गाइज आज की वीडियो होने वाली है बहुत जादा इंट्रस्टिंग क्योंकि इसमें ना तो आपकी ज्यादा लगेगी मेहनत हो ना ही लगेगा आपका टाइम और साथी साथी बचाएगी आपके बहुत सारे पैसे तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेक शूर वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरू करते हैं गाइज आज हम बना रहे हैं फेक निल्स जस्ट इमेजिन वह भी प्लास्टिक की बोटल से गाइज जैसा कि आप देख रहे हैं इस बोटल पर की साइड जो ह आप उसे साब से इसकी लेंथ रखें बस बहुत ही सिंपल है आपको इसमें से जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसे कट कर लेना है और इस तरीके से आपको अपने नेल पर इसे रख कर अपने नेल का साइज रख करना है और जितना भी आपको एक्स्ट्रा लगे वह आपको क कट कर रहे हूं बीच बीच में अपने नेल्स पर ऐसे ही लगा कर देखते रहें और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट हो उसकी कटिंग कर दें अब गाइज मैं इस नेल जैसा कर्व देने के लिए इस तरीकी से प्रेस कर रहे हूं आपके पास पैन हो पैंसिल हो आप उससे भी इसे कर्व दे सकते हैं या फिर आप सीधा अपने फिंगर्स से भी इस तरीके से इसे कर्व दे सकते हैं बस गाइज अब आपको जितनी अपने फीक नेल की लेंद्ट चाहिए उतना हिस्सा रख के बाकी का जो है वो क्ट कर दे और उससे फिर से शेफ दे दें अब आपको लेना है इस तरह से एक नेल शेपर और जितने भी इसके शार्प एजिस हैं उन्हें पहले आप रिमूव कर दें उसके बाद अपने पसंद की से नेल की शेप दे दें देखिए गाइज इस तरह से आपके फेक नेल्स जो हैं वो तैयार हो गए हैं वो भी बहुत कम टाइम में और विस्ट मैटिरियल से और बिना पैसा खर्च किये तो गाइज अब इतनी अच्छी ट्रिक के लिए एक लाइक और शेर तो बनता ही है और आप गाइज कर लेते हैं यह गाइज ने यह पास कोई भी नुए है कि आपको इसी इस तो मैं आपको किशिक करें दिखा रही हो अब गाइज आपको अपने और इजनल नेल पर लगाना है यह ग्लू और उसके बाद जबी थोड़ा सा चिप चिपा सा हुजाए थोड़ा सा ड्राइ आउट हो जाए तो उसके बाद अपना जो फेक नेल है वो इसके ओपर स्टिक कर दें और जो भी एक्स्ट्रा ग्लू है कहीं लग जाए तो उसको आप टीशू से जो है वो रिमूव कर दें और पांच मिनट के लिए आप इसको ऐसे ही जोड़े जब ये अच्छे से स्टिक हो जाए तो गाइज आप लगा लए इस तर पर इसकी नेल पेंट और इसीथिर आपने सारे फेक नेल했습니다 अब गाइज हमारा जो ये फिएक नेल है वो अच्छे से स्टिक हो गया है चलिए आप देktorे इस पर कोई अच्छी से नेल पेंट लगा कर की एक कैसी लुप दे रहा है वाओ गाईज दिखी कितना ब्यूटिफू ही लग रहा है इसमें तो मेरे नेल की एकदम से लुक ही चेंज कर दी है और गाईज आपको यह कहीं से लग रहा है कि यह मैं प्लास्टिकी वोटल से बनाया है और गाईज आपको यह फीक निल्स कैसे लगे आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और गाईज वीडियो को लाइक शियर और चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले यह एक दम फ्री है और गाईज साथ में बैल बटन को हिट करना बिल्कुल न भूले ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो आप तक मौचे